Hello friends, welcome to my channel Jio Jeevan. आप सभी का मेरे चैनल Jio Jeevan पर हार्दिक स्वागत है। सपने में शिवलिंग पर दूध चढ़ाने का क्या मतलब होता है? जी हाँ, आज का वीडियो बहुत ही खास है। अगर अभी तक आपने मेरा चैनल सब्सक्राइब न किया हो तो इसे अभी सब्सक्राइब कर लें और वीडियो पसंद आने पर लाइक और शेयर करना ना भूलें। दोस्तों, वैसे तो जीवन में हम कभी न कभी कोई न कोई सपना देखते ही रहते हैं और सही माने तो इन सपनों का सीधा संबंध हमारे जीवन से होता है। स्वप्न विज्ञान की माने तो हर सपने का कोई न कोई गूढ़ रहस्य अवश्य होता है। ऐसे में यदि सपने में आप शिवलिंग पर दूध चढ़ाना देखते हैं तो इसका क्या मतलब होता है? दोस्तों, स्वप्न विज्ञान के अनुसार सपने में शिवलिंग पर दूध चढ़ाना एक अत्यंत शुभ सपना माना जाता है। ऐसा माना जाता है कि यदि आप सपने में शिवलिंग पर दूध चढ़ा रहे हैं तो निकट भविष्य में आपको कोई बड़ी सफलता की प्राप्ति हो सकती है। इसके अतिरिक्त आने वाले समय में आपको धन लाभ भी हो सकता है। दोस्तों, सपने में यदि आप शिवलिंग पर दूध चढ़ा रहे हैं तो यह एक अत्यंत सकारात्मक सपना भी माना जाता है। ऐसा माना जाता है कि यदि आपका कोई कार्य बहुत दिनों से पूरा नहीं हो रहा था तो वह कार्य अब पूर्ण हो जाएगा। दोस्तों, यह सपना इस बात का भी संकेत है कि भगवान शिव की कृपा आप पर बनी हुई है और आपका जीवन सुखमय होने वाला है। दोस्तों, आशा करती हूँ कि आज की दी गई सभी जानकारियाँ आपको बहुत अच्छी लगी होंगी। अगर आज का वीडियो आपको अच्छा लगा हो तो कृपया मेरा चैनल सब्सक्राइब करें और वीडियो को लाइक और शेयर करना ना भूलें। धन्यवाद।